नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है drishti IAS चैनल की इस नए वीडियो में। ये हमारा इकोनॉमी This Week का प्रोग्राम है, जहां पर हम पिछले हफ्ते में इकोनॉमी की जो तमाम इंपॉर्टेंट खबरें रही हैं उन खबरों के स्टैटिक पोर्शन को और उन खबरों से जुड़े जो इम्पोर्टेंट पहलू हैं उनको समझने की कोशिश करते हैं, ताकि इकोनॉमी से जुड़ा अगर कोई भी सवाल आपके प्रश्न पत्र में आए तो आपको न केवल उसका करंट का सेगमेंट पता हो बल्कि स्टैटिक पोर्शन भी आपको वहाँ पर पता हो, ताकि आप सवाल को सॉल्व कर सकें। चलिए इसी नोट के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं। अब तक हमारी ये जो पूरी सीरीज़ है इसके पाँच एपिसोड लाइव हो चुके हैं, तो आप चैनल पर जो है पाँच एपिसोड इस पूरी वीडियो के, इस पूरी सीरीज़ के देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, अगर आपको सीरीज़ अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आपके और भी साथी जो है इस पूरे लाइव सेशन से जुड़ सकें, इस पूरे वीडियो सेशन को देख सकें। चलिए अब इसी नोट के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देख लिया जाए कि इस वीडियो में हम कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे पूंजीगत लाभ कर की, यानी कि Capital Gain Tax की। तो Capital Gain Tax क्या होता है और ये चर्चा में क्यों आया है? यहाँ पर एक और शब्द चर्चा में आता है, इंडेक्सेशन। तो इंडेक्सेशन का क्या मतलब है, इसको एक एग्जाम्पल से समझेंगे। वैसे तो सरकार ने इंडेक्सेशन को समाप्त कर दिया है, हालांकि इसके बावजूद भी इंडेक्सेशन क्या होता है एक बार इसको हम समझ लेंगे। अगली जो हमारी खबर है वो आरबीआई की एक रिपोर्ट से जुड़ी हुई है। रिपोर्ट जारी की गई है आरबीआई की ओर से, जिसका नाम है मुद्रा और वित्त रिपोर्ट। इसके अलावा अगली खबर कोर उद्योग से जुड़ी हुई है, कोर उद्योग का डेटा सामने आया है। फिर जीएसटी पर बात करेंगे, जीएसटी का डेटा भी सामने आया है। और फिर हम बाजरा और बाजरा पर बात करेंगे, बाजरा यानी कि मिलेट, श्री अन्न जिसे कहा जाता है, उस पर जो है प्रधानमंत्री मोदी ने एक बयान दिया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट खबरें हैं हमारे देश में इकोनॉमी को लेकर के, जिन पर हम समझने की कोशिश करने वाले हैं। चलिए सबसे पहले वीडियो की शुरुआत की जाए और जो हमारी पहली खबर है, जो पहला कॉन्सेप्ट है, यानी कि पूंजीगत कर का कॉन्सेप्ट, पूंजीगत लाभ कर का कॉन्सेप्ट, इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो पूंजीगत लाभ कर होता क्या है, बजट में ये चर्चा में क्यों आया है उस पर भी हम बात करेंगे। उससे पहले ये इंपॉर्टेंट है कि आप पूंजीगत कर को समझ लें। पूंजीगत कर होता क्या है, तो किसी भी पूंजीगत संपत्ति की बिक्री से होने वाला जो लाभ होता है उस लाभ को कहा जाता है पूंजीगत लाभ। सबसे पहले क्या समझना है आपको कि कैपिटल जो गेन होता है, कैपिटल गेन का मतलब क्या है। कैपिटल गेन का मतलब यह है कि अगर आप कोई कैपिटल असेट बेचते हैं, क्या बेचते हैं, अगर आप कोई कैपिटल एसेट यानी कि पूंजीगत संपत्ति बेचते हैं और इस पूंजीगत संपत्ति को बेचने की वजह से आपको कोई लाभ होता है तो इस लाभ को कहा जाएगा कैपिटल गेन। अब पूंजीगत संपत्ति क्या होती है? पूंजीगत संपत्ति यानी वो संपत्ति जिसको बेच जिस जिसको जिस पर आप इन्वेस्ट करते हैं ताकि आपका रेवेन्यू बढ़ सके, जिसमें आप पैसा लगाने के लिए इन्वेस्ट, जिसमें आप पैसा कमाने के लिए इन्वेस्ट करते हैं। जैसे कि आपका शेयर हो गया, आपका बॉन्ड हो गया, इसके अलावा मान लीजिए आप रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करते हैं, इसको भी आपका कैपिटल एसेट कहा जाएगा। या फिर आप कोई घर खरीदते हैं, होम कोई घर लेते हैं, उसको भी आपका कैपिटल एसेट कहा जाएगा। तो ये तमाम चीज़ें, जिन तमाम चीज़ों को आप खरीदते हैं ताकि आपको कुछ रेवेन्यू मिल सके, उसको कहा जाता है कैपिटल एसेट। तो कैपिटल एसेट को बेचने के बाद आपको जो लाभ प्राप्त होता है उसको कहते हैं कैपिटल गेन। और ये जो लाभ है, ये लाभ आपका इनकम की कैटेगरी में आता है। कहाँ आता है? आय की कैटेगरी में आता है। और अगर आप इनकम टैक्स एक्ट को पढ़ेंगे तो वहां पर साफ तौर पर लिखा हुआ है कि आपकी आय पर आपको टैक्स देना पड़ता है, यानी कि आपको जो है अपने पूंजीगत लाभ पर भी कर देना पड़ेगा, आपको टैक्स देना पड़ेगा, जिसको कहा जाता है पूंजीगत लाभ कर, यानी कि Capital Gain Tax. अब Capital Gain Tax जो है वो दो तरह के हो सकते हैं। एक हो सकता है आपका अल्पकालिक, यानी कि जो आपका कैपिटल गेन है वो दो तरह का हो सकता है। एक हो सकता है अल्पकालिक आपका, एक हो सकता है दीर्घकालिक, यानी कि एक होता है आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन और एक होता है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, और इन पर अलग-अलग दर से टैक्स लगता है। तो जो टैक्स लगता है उसको कहा जाता है short term capital gain tax, और दूसरा वाला जो होता है उसको कहा जाता है long term capital gain tax. तो ये हमने आपका Capital Gain Tax क्या होता है उसको समझा। इसके अलावा पूंजीगत लाभ पर जो कर लगता है वो केवल तभी लागू होता है जब आप किसी संपत्ति को बेचते हैं। इसको कैसे समझेंगे आप, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ, मान लीजिए आप कोई शेयर खरीदते हैं, आपने शेयर खरीदा, आपने ए कंपनी का शेयर खरीदा, आपने खरीदा उसको सौ रुपए का। अगले साल जो वो शेयर है वो आपका डेढ़ सौ रुपए का हो जाता है, लेकिन अभी तक आपने इस शेयर को बेचा नहीं है, तो फिर इस पर जो है Capital Gain Tax नहीं लगेगा। उसके अगले साल शेयर आपका दो सौ रुपए का हो जाता है, अभी भी आपने नहीं बेचा तो Capital Gain Tax नहीं लगेगा। फिर इसके अगले साल आपका शेयर जो है वो तीन सौ रुपये हो जाता है। अब आप इस शेयर को बेच देते हैं, तो अब आपने जो शेयर बेचा है उस बेचने वाली जो वैल्यू है उस वैल्यू पर आपको Capital Gain Tax देना पड़ेगा। तो ये यहाँ पर कहने की कोशिश जो है बेसिकली की गई है। इसके अलावा एक कॉन्सेप्ट होता है आपका शुद्ध पूंजीगत लाभ, यानी कि नेट कैपिटल गेन। अब नेट कैपिटल गेन क्या होता है? नेट कैपिटल गेन का मतलब यह है कि अब यहां पर अभी तक हम मान के क्या चल रहे थे, अभी तक हम मान के ये चल रहे हैं कि आपको लाभ ही होगा, आपको प्रॉफिट ही होगा, लेकिन ऐसा जरूरी तो नहीं है कि आपको प्रॉफिट ही हो, आपको नुकसान भी हो सकता है, आपको लॉस भी हो सकता है। तो जब आप अपने कैपिटल गेन में से कैपिटल लॉस को हटा देते हैं तो फिर निकल करके आता है आपका नेट कैपिटल गेन। कैसे, इसका फॉर्मूला क्या होगा आपका? इसका फॉर्मूला है, अगर आपको नेट कैपिटल गेन निकालना है तो आपको अपना जो टोटल, टोटल कैपिटल गेन है, टोटल कैपिटल गेन या फिर आप इसको कह सकते हैं ग्रॉस कैपिटल गेन, इसमें से टोटल कैपिटल लॉस को हटाना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा, फिर आपका निकल करके आता है नेट कैपिटल गेन। तो ये होता है आपका शुद्ध पूंजीगत लाभ। तो हमने पूंजीगत लाभ कर क्या होता है उसको समझा, पूंजीगत लाभ क्या होता है उसको समझा।
अब यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट आता है पूंजीगत लाभ में इंडेक्सेशन का कॉन्सेप्ट। अब ये खबर चर्चा में इस वजह से आई थी क्योंकि सरकार ने जो रीसेंट बजट पेश किया, उस रीसेंट बजट के दौरान इंडेक्सेशन के प्रोसेस को समाप्त कर दिया गया। हालांकि सरकार ने ज़रूर कहा कि जिन संपत्तियों को 1 अप्रैल 2001 से पहले खरीदा गया था उन संपत्तियों पर इंडेक्सेशन जो है, इंडेक्सेशन का प्रावधान लागू रहेगा। उसके बाद जो जिन संपत्तियों को खरीदा गया उन संपत्तियों की बिक्री पर इंडेक्सेशन का प्रावधान लागू नहीं किया जाएगा। इसके अलावा इंडेक्सेशन क्या होता है, अब इंडेक्सेशन को एक बार समझने की कोशिश करते हैं, इसका मतलब क्या होता है। तो इंडेक्सेशन का सीधा मतलब यह है कि जब आप पूंजीगत लाभ की गणना करते हैं उसमें जब आप इन्फ्लेशन को एडजस्ट करते हैं, इन्फ्लेशन को जो है एडजस्ट किया जाता है, तो इसको कहा जाता है, इस प्रोसेस को कहा जाता है इंडेक्सेशन। तो समझे आप, आप आसानी से इसको समझ सकते हैं कि जब आप कैपिटल गेन को कैलकुलेट करते हैं उसमें अगर आप महंगाई को भी एडजस्ट कर रहे हैं तो इस प्रोसेस को कहा जाता है इंडेक्सेशन। अब इसको एक एग्जाम्पल से समझने की हम कोशिश कर सकते हैं कि इंडेक्सेशन होता क्या है और सरकार ने जो बदलाव किया है उस बदलाव का इफेक्ट क्या होने वाला है। सबसे पहले इंडेक्सेशन के उदाहरण को अगर आप समझें तो आपके सामने सिनेरियो एक है। सिनेरियो एक ये कहता है कि आपने एक अप्रैल के बाद, या मान लीजिए कि आपने 1 अगस्त 2001 को एक संपत्ति खरीदी, एक एसेट खरीदा जिसकी जो वैल्यू थी, आप कह सकते हैं कि आपने एक घर खरीदा, एक घर आपने खरीदा जिसकी वैल्यू थी 10 लाख रुपए। कितनी वैल्यू थी? 10 लाख रुपए का आपने घर खरीदा और अब है 2024। 2024 में उस घर की वैल्यू कितनी हो गई? उसकी वैल्यू हो गई मान लीजिए 75 लाख रुपए हो गई। यानी कि 2001 में उसकी वैल्यू थी 10 लाख रुपए और 2024 में उसकी वैल्यू हो गई कितनी? 75 लाख रुपए। इसका मतलब ये हुआ कि आपको कितना प्रॉफिट हुआ? आपको यहाँ पर प्रॉफिट हुआ पैंसठ लाख रुपए का। और इस पैंसठ लाख रुपए को क्या कहेंगे आप? इस पैंसठ लाख रुपए को कहा जाता है कैपिटल गेन। इसको क्या कहेंगे आप? इसको कहा जाता है कैपिटल गेन। लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर क्या है? इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर यह है कि बेसिकली आपका 2001 से 2024 के बीच में इन्फ्लेशन भी तो बढ़ा है, महंगाई भी तो बढ़ी है, तो उस महंगाई को एडजस्ट कौन करेगा? उस महंगाई को हम एडजस्ट करेंगे। इसी प्रोसेस को कहा जाता है इंडेक्सेशन। तो इसके लिए लागत मुद्रास्फीति सूचकांक का इस्तेमाल किया जाएगा और इसको, इस सूचकांक को हम इस्तेमाल करते हैं बेसिकली आपका इन्फ्लेशन को एडजस्ट करने के लिए। तो अब मान लीजिए सरकार तमाम कैलकुलेशन करती है और उस कैलकुलेशन को करने के बाद आप मुद्रास्फीति को एडजस्ट करते हैं और आपको जो टोटल कैपिटल गेन होता है, पहले था वो 65 लाख यानी कि पैंसठ लाख, लेकिन इन्फ्लेशन को एडजस्ट करने के बाद आपका जो पूरा प्रॉफिट आता है वो आता है 43.3 लाख रुपीस। तो अब ये जो 43.3 लाख रुपीस है इस पर आपको पहले के बजट के मुताबिक 20% कर देना होता था। तो ये तो पहले की स्थिति हुई, इसमें हमने इंडेक्सेशन को भी समझ लिया कि इंडेक्सेशन क्या है।
अब दूसरी स्थिति को देखिए, सरकार जो नया प्रोविजन लेकर आई है उसमें क्या कहा गया है। सिनेरियो वही है, आपने 2001 में 10 लाख रुपए की एक संपत्ति खरीदी थी, एक घर खरीदा था, खरीदा था। 2024 में घर की घर की जो वैल्यू है वो 75 लाख रुपए हो गई है। आपको यहाँ पर जो प्रॉफिट हुआ है वो पैंसठ लाख रुपए है। तो अब सरकार जो नया प्रोविजन लेकर के आई है वो नया प्रोविजन ये कहता है कि अब हम जो है इंडेक्सेशन को कैलकुलेट नहीं करेंगे, यानी कि अब महंगाई को एडजस्ट नहीं किया जाएगा। तो अब होगा क्या, अब यहाँ पर जो आपका पैंसठ लाख रुपए है आपको इसी पर टैक्स देना पड़ेगा। अब आप सोचेंगे कि इसकी वजह से तो आपको बहुत नुकसान होगा, तो सरकार ने इस नुकसान को कम करने के लिए जो टैक्स का रेट है उस रेट को कम कर दिया है। पहले टैक्स लगता था आपका 20% की दर से, अब टैक्स कितने से लगेगा, अब टैक्स लगेगा 12.5% की दर से। तो अगर आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर जो आपका टैक्स है, ये सेकंड सिनेरियो में जो टैक्स है वो पहले सिनेरियो की तुलना में कम हो जाएगा। लेकिन अब यहाँ पर ऊपर ऊपर से अगर आप देखेंगे, एक केवल प्राइम फेसिया देखेंगे तो आपको नजर आएगा कि यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा है, लोगों को फायदा हो रहा है क्योंकि कम टैक्स देना पड़ रहा है। लेकिन कई जानकारों का कहना यह है कि यहाँ पर प्रॉफिट केवल कुछ ही सिचुएशंस में होगा। जैसे एक सिचुएशन की हमने यहाँ पर बात की, कई जानकारी बताते हैं कि इस पूरे इंडेक्सेशन को समाप्त करने की वजह से अगर प्रॉफिट केवल तब होगा जब आपका जो एसेट की वैल्यू है वो वैल्यू कुछ समय में बहुत तेज़ी से बढ़ती है, यानी कि अगर आपकी वैल्यू में मल्टीप्लिकेशन आपको देखने को मिलता है, बहुत तेज़ी से उसकी वैल्यू बढ़ जाती है। लेकिन अगर आपकी संपत्ति की वैल्यू तेज़ी से नहीं बढ़ती है तो फिर इसके परिणाम स्वरूप आपको जो है सेकंड सिनेरियो में नुकसान हो सकता है, आपको वहां पर ज़्यादा टैक्स देना पड़ेगा। तो ये चीज़ यहाँ पर कई एक्सपर्ट जो हैं सवाल उठा रहे हैं। तो ये हमने इंडेक्सेशन की बात की, कैपिटल गेन की बात की, उसको पूरा समझा। अगली खबर को अगर आप देखें तो आरबीआई ने एक रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट का नाम है मुद्रा एवं वित्त रिपोर्ट, यानी कि मनी एंड फाइनेंस रिपोर्ट। ये जो रिपोर्ट का थीम है वो है भारत की डिजिटल क्रांति, यानी कि इंडियाज डिजिटल रेवोल्यूशन। तो ये जो पूरी रिपोर्ट है, रिपोर्ट भारत में किस तरह से एक डिजिटल रेवोल्यूशन, एक डिजिटल क्रांति आपको देखने को मिल रही है, उस क्रांति को लेकर के बात करती है। रिपोर्ट में क्या बताया गया है? रिपोर्ट बताती है कि भारत जो है दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ती डिजिटल अर्थव्यवस्थाओं की ओर, अर्थव्यवस्था बनने की ओर जो है अग्रसर है। भारत के पास वो क्षमता मौजूद है कि भारत दुनिया के तमाम देशों को डिजिटल मामले में पीछे छोड़ सकता है। भारत के पास एक बेहतर सार्वजनिक इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, एक डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, जैसे कि हमारा आधार हो गया, इसके अलावा डिजी लॉकर हो गया, और भी कई जो सुविधाएं हैं सरकार की ओर से शुरू की गई हैं। भारत के पास एक फिनटेक इकोसिस्टम है, बहुत ज़्यादा जीवंत फिनटेक इकोसिस्टम हमारे पास मौजूद है। हमारे पास बहुत सारी कंपनियां हैं जो कि फाइनेंशियल इंक्लूजन को लेकर के काम कर रही हैं। पेटीएम है, भारत पे है, और भी बहुत सारी कंपनियां हैं। यूपीआई जैसा सिस्टम शुरू किया गया है। इसके अलावा भारत में आपका जो है एक अनुकूल नीति वातावरण भी मौजूद है बिजनेसेस के लिए, व्यवसायों के लिए, जो हमारा फाइनेंशियल इकोसिस्टम है उसके लिए भारत में व्यवसाय शुरू करने के लिए आपको एक, एक बेहतर वातावरण, एक बेहतर इकोसिस्टम देखने को मिलेगा। तो ये तमाम चीज़ें भारत के पास मौजूद हैं और इसी वजह से भारत जो है दुनिया की अगली एक बड़ी डिजिटल इकोनॉमी हो सकता है।
भारत में क्या-क्या अवसर मौजूद हैं, क्या-क्या फ़ायदे भारत ने उठाए हैं, उनकी अगर आप बात करें तो भारत में आपको फाइनेंशियल इंक्लूजन देखने को मिला है, वित्तीय समावेशन देखने को मिला है। इसका मतलब ये है कि अब आप देखेंगे तो भारत में जो है जो जो आपके स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं उनके पास भी आपको डिजिटल माध्यम से पेमेंट की सुविधा देखने को मिल जाएगी। तो वहाँ पर भी आप डिजिटल के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि अगर आप मॉल में जाते हैं तो वहीं पर आप केवल डिजिटल माध्यम से पेमेंट करेंगे, आप जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं वहाँ पर भी डिजिटल माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि भारत में जो डिजिटल रेवोल्यूशन है कितने बड़े लेवल पर आ गया है कि अब आप सामान्य सी चीज़ खरीदने के लिए भी, कोई एक छोटा सा पेन खरीदने के लिए भी, कोई टॉफ़ी खरीदने के लिए भी आप जो है डिजिटल माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं, जबकि भारत में ऐसा पहले संभव नहीं था। इसके अलावा राजकोषीय हस्तांतरण आपको देखने को मिला है, सीमा पार व्यापार और प्रेषण आपको देखने को मिला है। तो ये तमाम चीज़ें जो है डिजिटल माध्यम से आपको देखने को मिली हैं भारत में। इसके अलावा डिजिटल क्षेत्र में भारत की अगर आप बात करें, भारत में क्या-क्या, अब भारत में क्या-क्या आप कह सकते हैं अपॉर्चुनिटी मौजूद है, उसको अगर आप देखें तो भारत जो है बायोमेट्रिक आधारित पहचान और वास्तविक समय भुगतान में दुनिया में पहले स्थान पर आपको मिलेगा। यानी कि भारत दुनिया के उन चु-, कुछ चुनिंदा देशों में से एक है जहां पर बायोमेट्रिक आधारित पहचान की प्रणाली जो है स्थापित की गई है। यानी कि आपके जो बायोमेट्रिक साइंस हैं उनके आधार पर आपकी पहचान की जा सकती है। इसका एक सबसे इंपॉर्टेंट उदाहरण है आपका आधार। आधार इसका सबसे इंपॉर्टेंट उदाहरण है। इसके अलावा और अगर आप देखें तो भारत में टेलीकॉम सब्सक्राइबर्स की जो संख्या है वो दुनिया में दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा है। पहले नंबर पर कौन है? पहले नंबर पर आपको चाइना मिलेगा। तो टेलीकॉम सब्सक्राइबर्स के मामले में भारत दुनिया में दूसरे नंबर पर है। स्टार्टअप इकोसिस्टम की अगर आप बात करें तो स्टार्टअप इकोसिस्टम के मामले में भारत आपको तीसरे स्थान पर देखने को मिलेगा। तो बायोमेट्रिक पहचान के मामले में भारत दूसरे पहले स्थान पर है, टेलीकॉम सब्सक्राइबर्स के मामले में भारत दूसरे स्थान पर है और स्टार्टअप इकोसिस्टम के मामले में भारत तीसरे स्थान पर आपको मिलेगा। इसके अलावा रिपोर्ट में भारत में जो डिजिटल क्षेत्र है, डिजिटल रेवोल्यूशन है, उसके सामने कुछ चुनौतियों की भी बात की गई है। चुनौतियों को अगर आप देखें तो साइबर सुरक्षा यहाँ पर एक चुनौती के तौर पर सामने आता है, डेटा की प्राइवेसी एक चुनौती के तौर पर सामने आती है, थर्ड पार्टी जोखिम एक चुनौती है, जैसे कि आपका, अ, जो इंटरमीडियरीज होते हैं, फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, ट्विटर हो गया, अमेजॉन हो गया, तो यहाँ पर जो नुकसान हो सकता है उसको एक बड़ी चुनौती के तौर पर सामने रखा गया है। कंज्यूमर सुरक्षा यानी कि ग्राहक सुरक्षा, मानव संसाधन कौशल उन्नयन एवं पुनः कौशलन और जटिल वित्तीय उत्पाद और व्यावसायिक मॉडल, यानी कि हमारे जो फाइनेंशियल प्रोडक्ट हैं वो अभी बहुत कॉम्प्लेक्स हैं, तो भारत का जो एक बड़ा कंज्यूमर बेस है वो उससे छूटा हुआ है, तो उस कंज्यूमर बेस तक हमें जो है अपने फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स को पहचान पहुंचाने की ज़रूरत है। इसके लिए इंपॉर्टेंट ये है कि हम अपने फाइनेंशियल प्रोडक्ट को और ज़्यादा, अ, सरल बनाएं और ज़्यादा आसान बनाएं, ताकि ग्रामीण व्यक्ति भी उन प्रोडक्ट्स का, उन ऐप्स का, उन एप्लीकेशंस का इस्तेमाल कर सके। तो ये कुछ बातें थीं जो आपका आरबीआई की रिपोर्ट में शामिल की गई थी। चलिए आगे बढ़ा जाए, अगली खबर को देखा जाए तो अगली हमारी खबर जो है वो आपका कोर सेक्टर यानी कि कोर उद्योग से जुड़ी हुई है।
खबर चर्चा में इस वजह से आई है क्योंकि हालिया डेटा ये बताता है कि भारत में आठ प्रमुख क्षेत्रों की वृद्धि दर जो है वो जून महीने में वार्षिक आधार पर घट करके चार परसेंट रह गई है। यानी कि हमारे जो आठ कोर सेक्टर हैं उसमें जून के महीने में जो ग्रोथ रेट है वो बहुत ज़्यादा कम हो गई है। इससे पहले अगर आप देखें तो ये आपका मई के महीने में 6.3 परसेंट के आसपास था और उससे पहले ये ग्रोथ ग्रोथ रेट जो थी वो 8.2 परसेंट के आसपास थी। तो 8.2 परसेंट से कम होकर के ये अब 4 परसेंट के आसपास आ गई है। तो ये खबर यहाँ पर आपको देखने को मिली थी। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर क्या है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है कोर सेक्टर्स। तो कोर सेक्टर्स क्या होते हैं उसको लेकर के यहाँ पर हम बात करेंगे। तो भारत में आपको आठ कोर सेक्टर देखने को मिलेंगे। ये कोर सेक्टर, इन्हें कोर सेक्टर इस वजह से कहा जाता है कि ये भारत की इकोनॉमी के लिए, भारत के आर्थिक विकास के लिए एक इंपॉर्टेंट रोल जो है वो यहाँ पर प्ले कर सकते हैं। कौन कौन से कोर सेक्टर यहाँ पर शामिल हैं उनकी अगर आप बात करें तो ये आपके सामने लिस्ट दी हुई है। इसमें एक चीज़ आपको याद रखनी है कि यहाँ पर जो कोर सेक्टर होते हैं उनको वेटेज दी जाती है। तो जिस सेक्टर को सबसे ज़्यादा वेटेज मिली हुई है वो सबसे आगे आपको मिलेगा और जिस सेक्टर को सबसे कम वेटेज मिली हुई है वो सबसे पीछे आपको मिलेगा। तो सबसे आगे जो है वो आपका रिफाइनरी उत्पाद है, जिसमें आपका तेल प्रोडक्ट, जो आपका बेसिकली जो रिफाइंड प्रोडक्ट्स होते हैं, जो जो कच्चे तेल को रिफाइन करने के बाद जो प्रोडक्ट्स बनते हैं, रॉ ऑयल को रिफाइन करने के बाद जो प्रोडक्ट्स बनते हैं वो शामिल होता है। तो रिफाइनरी प्रोडक्ट आपके सबसे ऊपर आते हैं। फिर बिजली सेक्टर है, इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर है, इसके अलावा स्टील है, कोयला है, कच्चा तेल है और प्राकृतिक गैस है, सीमेंट है और उर्वरक यानी कि फर्टिलाइजर है। तो जो आपका रिफाइनरी प्रोडक्ट का सेक्टर है उसको सबसे ज़्यादा वेटेज दी जाती है कोर सेक्टर में, और जो उर्वरक सेक्टर है यानी कि फर्टिलाइजर सेक्टर है उसको कोर सेक्टर में सबसे कम वेटेज यहाँ पर प्रदान की जाती है। इसके अलावा जो आपका ये जो आठ उद्योग हैं, ये आठ उद्योग औद्योगिक उत्पादन सूचकांक यानी कि इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, इसमें भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो ये जो पूरा सूचकांक है ये आपका निश्चित अवधि के दौरान औद्योगिक उत्पादन की मात्रा को दर्शाता है, यानी कि एक स्पेसिफिक पीरियड में हमारी जो इंडस्ट्रीज हैं उन्होंने कितना उत्पादन किया, उत्पादन बढ़ा या फिर उत्पादन कम हुआ, कितना ज़्यादा कम हुआ, कितना ज़्यादा बढ़ा, इसके बारे में जो जानकारी है वो आपको इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन से प्राप्त होती है। इसकी अगर आप बात करें, इसका डेटा आपको केंद्रीय सांख्यिकी संगठन यानी कि C S O central statistical organisation की ओर से जारी किया जाता है। और ये जो आपका इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है इसमें कोर सेक्टर की जो हिस्सेदारी है वो 40.27% के आसपास है। और जो आपका इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है उसको कैलकुलेट करते समय जो आधार वर्ष है वो 2011-12 को इस्तेमाल किया जाता है। तो ये ओवरऑल हमने यहाँ पर कोर सेक्टर को लेकर के जो तमाम जानकारियाँ थीं उन पर बात की। अगली खबर को देखें अगर आप, तो अगली जो हमारी खबर है वो वस्तु एवं सेवा कर को लेकर के है, जीएसटी को लेकर के है।
खबर चर्चा में इस वजह से आई है क्योंकि भारत में जुलाई महीने में जो जीएसटी संग्रहण रहा वो अपने तीसरे सबसे उच्चतम स्तर पर पहुंच गया। तीसरे सबसे मंथली जो आपका रिकॉर्ड होता है उसमें तीसरा सबसे बड़ा मंथ जो है यहाँ पर हमें देखने को मिला। जुलाई 2024 का डेटा अगर आप देखेंगे तो बताता है डेटा कि जुलाई 2024 के महीने में हमने जो जीएसटी कलेक्शन रिकॉर्ड किया वो 1.82 लाख करोड़ के आसपास था और ये तकरीबन आपका 10.3% की वृद्धि दर को दर्शाता है। अब ये तो आपका करंट का कॉन्टेक्स्ट हुआ। जीएसटी की एक बार बात कर लेते हैं, जीएसटी से जुड़े जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको समझ लेते हैं। जीएसटी की अगर आप बात करें तो इसे भारत में भारतीय संविधान के 101वें संविधान संशोधन यानी कि 101 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ऑफ 2017 के माध्यम से, सॉरी 2016 के माध्यम से भारत में पेश किया गया था। ये भारत के सबसे बड़े अप्रत्यक्ष कर सुधारों में से एक है। इनडायरेक्ट टैक्स है, यानी कि इनडायरेक्ट टैक्स और डायरेक्ट टैक्स में अंतर क्या होता है? इनडायरेक्ट टैक्स उसी व्यक्ति, सॉरी जो डायरेक्ट टैक्स होता है वो उसी व्यक्ति द्वारा दिया जाता है जिस व्यक्ति पर वो अधिरोपित होता है, लेवीड जिस पर किया जाता है वही उसको पे करता है सरकार को। लेकिन जो इनडायरेक्ट टैक्स है वो लगाया किसी और व्यक्ति पर जाता है और उसको पे कोई और व्यक्ति करता है। यानी कि जब आप किसी कोई प्रोडक्ट को खरीदते हैं तो आप उस पर टैक्स देते हैं, तो आप टैक्स सरकार को नहीं दे रहे हैं, आप टैक्स उस व्यक्ति को दे रहे हैं, उस पर उस सेलर को दे रहे हैं। फिर वो सेलर आगे टैक्स देता है, फिर वो भी आगे टैक्स देते हैं और फिर अंततः सरकार को जीएसटी के माध्यम से टैक्स दिया जाता है। इसको कहा जाता है इनडायरेक्ट टैक्स। और जो डायरेक्ट टैक्स है वो लगता है आपकी इनकम पर, आपकी वेल्थ पर। इसके अलावा ये जो आपका जीएसटी है इसे आप वन नेशन वन टैक्स की अवधारणा के अनुरूप देख सकते हैं। इसके अलावा जीएसटी में उत्पाद शुल्क, मूल्य वृद्धि दर या फिर सेवा कर, विलासिता कर आदि जैसे जो है अप्रत्यक्ष कर को मिला करके इसको बनाया गया था। यानी कि जो तमाम कर आपको यहाँ पर मिलेंगे इन सभी को मिला करके एक कर बनाया गया जिसको आज हम जानते हैं जीएसटी के नाम से। इसी वजह से इसको one tax one nation one tax के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा जीएसटी के नियंत्रण की बात करें, इसको कंट्रोल कौन करता है, तो इसको कंट्रोल करने की जो जिम्मेदारी है वो आपका जीएसटी परिषद की है। जीएसटी परिषद तय करता है कि भारत में कौन सी वस्तु पर कितना कर लगेगा, कितनी जीएसटी लगेगी, भारत में कितनी स्लैब होंगी, भारत में कौन सा उत्पाद कौन से स्लैब में शामिल होगा। तो ये तमाम जो डिसीजंस हैं ये आपका जीएसटी काउंसिल द्वारा लिए जाते हैं। और जीएसटी काउंसिल यानी कि जीएसटी परिषद के बारे में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जीएसटी परिषद में ऑफिशियल शामिल नहीं होते। जीएसटी परिषद में आपको केंद्र सरकार और राज्य सरकार के जो वित्त मंत्री हैं वो देखने को मिलते हैं। तो केंद्र और राज्य के एक जॉइंट फोरम के तौर पर भी जीएसटी काउंसिल आपका काम करता है। इसके अलावा जीएसटी काउंसिल के बारे में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ये भी याद रखना है कि इसकी जो रिकमेंडेशंस होती हैं वो रिकमेंडेशंस आपका बाइंडिंग नहीं होती हैं, यानी कि बाध्यकारी नहीं होती हैं। सरकार चाहे तो इन रिकमेंडेशंस को मान सकती है, सरकार चाहे तो इन रिकमेंडेशंस को मानने से इनकार कर सकती है। इसके अलावा और स्लैब्स की अगर बात करें तो जीएसटी परिषद के सदस्यों को अगर आप देखें तो जो केंद्रीय वित्त मंत्री हैं वो जीएसटी परिषद के अध्यक्ष होती हैं। इसके अलावा केंद्रीय राज्य वित्त मंत्री जो हैं वो इसमें एक मेंबर के तौर पर शामिल होते हैं। इसके अलावा प्रत्येक राज्य या फिर वित्त कराधान के जो प्रभारी हैं उनको इसमें शामिल किया जाता है और इसका काम यही है कि जीएसटी से जुड़े जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं उन पर राज्यों को और केंद्र सरकार को सिफारिश दी जाए। इसके अलावा जैसे स्लैब्स अगर आप देखें तो ज़ीरो परसेंट हो गया, फाइव परसेंट हो गया, बारह परसेंट हो गया, अट्ठारह परसेंट है, अट्ठाईस परसेंट है, तो इस तरह के स्लैब आपको जीएसटी में देखने को मिल जाते हैं। तो ये ओवरऑल हमने जीएसटी के बारे में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे उनको समझा। अब यहाँ पर एक और हमारी खबर है, इस पर भी बात कर लेते हैं। ये खबर है बाजरे से जुड़ी हुई और बाजरे को भारत सरकार कहती है श्री अन्न। क्यों कहती है उस पर हम बात करेंगे। खबर चर्चा में इस वजह से आई है क्योंकि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक कार्यक्रम में शामिल हुए, जिस कार्यक्रम में शामिल होते हुए उन्होंने संबोधन दिया, भाषण दिया और उस भाषण में उन्होंने कहा कि जलवायु संकट और जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए जो बाजरा है, बाजरे की जो खेती है वो एक समाधान के तौर पर आपको देखने को मिल सकती है, एक सोल्यूशन के तौर पर आपके सामने निकल करके आ सकती है। और इसको भारत सरकार क्या कहती है, बाजरे को श्री अन्न कहा जाता है। इसके अलावा इसके इंपॉर्टेंस की बात करें, सबसे पहले बाजरा होता क्या है उसको एक बार समझ लिया जाए तो बाजरा जो है वो कोई फसल नहीं होती है। दरअसल बाजरा एक ग्रुप है, एक ग्रुप ऑफ क्रॉप्स है। इसको आप जो है, आप इसको एक सामूहिक शब्द के तौर पर, के तौर पर जो है इस्तेमाल किया जाता है। कई छोटे बीज वाली जो फसलें हैं उनको बेसिकली यहाँ पर संदर्भित करने के लिए बाजरे शब्द का इस्तेमाल होता है। तो बहुत सारी क्रॉप्स जो हैं उनको कलेक्टिवली क्या कहा जाता है, मिलेट कहा जाता है, यानी कि बाजरा कहा जाता है। कौन कौन सी इसमें क्रॉप्स होती हैं, तो ये क्रॉप बेसिकली वो हैं जिन्हें मुख्य रूप से आपका समशीतोष्णीय, उपोष, उपोष्ण कटिबंधीय और उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में सीमांत भूमि पर उगाया जाता है। तो एग्जाम्पल अगर आप देखें तो रागी हो गया, रागी को आप इंग्लिश में फिंगर मिलेट कहते हैं। इसके अलावा ज्वार हो गया, सोरघम, समा हो गया, छोटा बाजरा जिसको कहा जाता है, बाजरा जैसे मोती बाजरा जिसको कहा जाता है, वरीगा हो गया, प्रोसो मिलेट कहा जाता है। तो ये तमाम जो फसलें हैं इन फसलों को कलेक्टिवली आप क्या कहते हैं, बाजरा कहा जाता है, मिलेट कहा जाता है। और जब भारत में सिविलाइजेशन की शुरुआत होती है, यानी कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है, वहाँ पर भी आपको जो है बाजरे के साक्ष्य देखने को मिलते हैं, बाजरे के जो सबूत हैं वो देखने को मिलते हैं। और वर्तमान समय में दुनिया की तकरीबन 131 कंट्रीज ऐसी हैं जहां पर बाजरे को उगाया जाता है। और भारत में दुनिया के अलावा दुनिया के कई देश ऐसे हैं, दुनिया के तकरीबन 60 करोड़ नागरिक ऐसे हैं जो बाजरे को अपने प्रारंभिक, अपने प्राथमिक भोजन के तौर पर या अपने पारंपरिक भोजन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। भारत में भी अगर आप देखें तो भारत में बाजरा का सबसे बड़ा उत्पादक है भारत।
ये ये चीज़ आपको याद रखनी है कि भारत जो है बाजरे का सबसे बड़ा उत्पादक है। शीर्ष राज्यों की अगर आप बात करें जहाँ पर उत्पादन होता है उसमें राजस्थान आपको मिलेगा, कर्नाटक मिलेगा और महाराष्ट्र मिलेगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हुए बाजरे के बारे में जिन पर हमने बात की। अब यहाँ पर जो एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो ये है कि बाजरा जलवायु परिवर्तन में किस लिहाज से इंपॉर्टेंट होता है। उसको अगर आप समझें तो जलवायु परिवर्तन और बाजरे के रिलेशंस को अगर आप देखें तो ये जो फसल है, ये फसलें आपका जलवायु के बहुत अनुकूल होती हैं, आपके जो पूरा वातावरण है उसके बहुत अनुकूल मानी जाती हैं। इसके अलावा बाजरा जो है वो आपका एक सूखा प्रतिरोधी फसल भी है जिसको उगाने के लिए बहुत कम पानी की आवश्यकता पड़ती है और ख़राब मिट्टी की स्थिति में भी इसको उगाया जा सकता है, तो इस लिहाज से भी बाजरा आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा अप्रत्याशित मौसम में भी आप इसको उगा सकते हैं, यानी कि बहुत सारी फसलें रहती हैं जो केवल आपका रेन फेड एरियाज में ही उगाई जाती हैं, पानी पर, बारिश पर बहुत ज़्यादा निर्भर रहती हैं। लेकिन क्योंकि बाजरे को उगाने के लिए, बाजरे की जो फसलें हैं उनको उगाने के लिए आपको बारिश की बहुत ज़्यादा, आपको पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो आप इसको किसी भी मौसम में उगा सकते हैं। बिना पानी वाले जो क्षेत्र हैं वहाँ पर आप इसको उगा सकते हैं। इसके अलावा इसे प्राय पारंपरिक जो कृषि है, जो आपका जो ऑर्गेनिक जो एग्रीकल्चर होता है उसमें भी उपयोग किया जाता है, उसका उपयोग करके भी इसको उगाया जा सकता है, जो आधुनिक प्रौद्योगिकी कृषि पद्धतियों की तुलना में ज़्यादा सस्टेनेबल और ज़्यादा बेहतर मानी जाती हैं। तो ओवरऑल अगर आप कहें तो आप कह सकते हैं कि बाजरे की जो फसलें हैं वो न केवल हमारी पोषण संबंधी ज़रूरतों को पूरा करती हैं, बल्कि बाजरे की ये फसलें हमारे पर्यावरण के लिहाज से भी इम्पॉर्टेंट होती हैं। और इसीलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने भाषण के दौरान बाजरे की फसल को जलवायु परिवर्तन से निपटने और जल संकट से निपटने के लिए एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट के तौर पर संबोधित किया है। तो ये हमने ओवरऑल इन फसलों को लेकर के जो तमाम खबरें थी उन खबरों को लेकर के बात की। अब अंत में एक सवाल पर बातचीत हो जाए। आ, सवाल जो हैं वो इन्हीं तमाम आ, जो आपकी आ, जो, जो खबरें रही हैं उन खबरों से जुड़े हुए हैं, तो सवालों का जवाब आप आसानी से वीडियो में दे सकते हैं। सवाल अगर आप देखें, पहला आपका सवाल है कि पूंजीगत लाभ में इंडेक्सेशन का क्या अर्थ होता है। हमारे ऑप्शन अगर आप देखें, ऑप्शन ए है लाभ में हानि को एडजस्ट करना, ऑप्शन बी है लाभ में मुद्रास्फीति को एडजस्ट करना, ऑप्शन सी है लाभ पर शून्य कर और ऑप्शन डी है इसमें से कोई नहीं। तो इसका जवाब आपको जो है कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला सवाल अगर आप देखें, अगले सवाल में आपसे पूछा गया है कि भारत में कोर उद्योगों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि इसके तहत उर्वरक उद्योगों का सबसे कम वेटेज दिया जाता है। दूसरा कथन है कि इसमें 2014-15 को आधार वर्ष के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। इसमें से कौन सा से कथन सही है या फिर है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ऑप्शन है ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, और ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो। अगला कथन अगर आप देखें, जीएसटी को लेकर के आपसे सवाल पूछा गया है। दो कथन आपके सामने दिए हुए हैं। पहला है कि जीएसटी एक अप्रत्यक्ष कर है जो वन नेशन वन टैक्स की धारणा पर काम करता है।
दूसरा कथन है कि इस प्रणाली के तहत जीएसटी परिषद के निर्णय जो हैं बाध्यकारी होते हैं। इनमें से कौन सा सही है आपको ये बताना है। ऑप्शन है ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, और ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो। अगले सवाल को अगर आप देखें, हमारा अगला सवाल है कि भारत सरकार की ओर से निम्नलिखित में से किसे श्री अन्न के तौर पर संबोधित किया जाता है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए बाजरा, ऑप्शन बी गेहूं, ऑप्शन सी चावल या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या होगा वो जल्दी से आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। बहुत आसान से सवाल है, अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा है तो आप आसानी से इस सवाल के जवाब को दे पाएंगे। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।